नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तथा सीएम मनोहर लाल के खिलाफ सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक भाषा का प्रयोग करने के मामले में जेल में बंद किसान नेता दलबीर सिंह की जमानत को लेकर पैरवी करने के लिए बुधवार को कांग्रेस राष्ट्रीय महासचिव रणदीप सुरजेवाला बुधवार को जींद अदालत पहुँचे। उन्होंने जेल में बंद किसान दलबीर सिंह के मामले में एडीजे गुरविंदर कौर की अदालत में बतौर वकील जमानत याचिका के लिए पौने दो घंटे तक बहस भी की, जिस पर दलबीर सिंह की जमानत का फैसला कोर्ट ने सुरक्षित रख लिया है। लगभग साढ़े चार बजे अदालत ने जमानत को डिसमिस कर दिया। हरियाणा के विद्युत मंत्री रणजीत सिंह ने कहा है कि राज्य सरकार ने किसानों को प्रथम चरण में शेष बचे 7,621 ट्यूबवेल कनेक्शन आगामी 15 जुलाई तक देने का लक्ष्य रखा है। अभी तक 9,401 ट्यूबवेल कनेक्शन दिए जा चुके हैं। बिजली मंत्री ने एक पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि जिन किसानों ने ट्यूबवेल कनेक्शन के लिए 1 जनवरी 2019 से पहले आवेदन किया था, उन्हें चरणबद्ध तरीके से कनेक्शन दिए जा रहे हैं। विद्युत मंत्री ने कहा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल की सरकार द्वारा किसानों को फसल के लिए अधिक से अधिक पानी उपलब्ध कराने के लिए कदम उठाए जा रहे हैं, जिनके तहत जिन क्षेत्रों में भूजल स्तर 100 फुट से अधिक गहराई में है, उन क्षेत्रों में माइक्रो सिंचाई यानी ड्रिप सिस्टम को प्रोत्साहन दिया जाएगा। इसके लिए अनुसूचित जाति के किसानों को 80 प्रतिशत तक तथा सामान्य श्रेणी के किसानों को 60 फ़ीसदी तक सब्सिडी दी जाएगी। आयकर विभाग द्वारा अपने पुराने ई फाइलिंग आयकर पोर्टल में कई सुधारात्मक बदलाव करके सभी सुविधाओं के साथ नए पोर्टल का शुभारंभ करना एक बहुत अच्छा कदम है, जो आज के समय में करदाताओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण और फायदेमंद होगा। करदाताओं को नए पोर्टल के बारे में जानकारी देते हुए करनाल निवासी वरिष्ठ अधिवक्ता चौधरी शक्ति सिंह ने कहा कि अब करदाताओं को नए पोर्टल में अपना आईटीआर फ़ाइल करने के लिए कहीं से भी दस्तावेज़ प्राप्त करके या डाउनलोड करने के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। उन्हें यह सारी जानकारी पोर्टल पर ही उपलब्ध हो जाएगी। जैसे ही निर्धारित नए पोर्टल www.incometax.gov.in पर लॉगिन करना है तो करदाताओं की सभी प्रकार के लेन देन का विवरण पहले से भरे हुए फॉर्म के रूप में सामने आ जाएगा। टैक्स पेयर्स को सिर्फ़ वही चीज़ें भरनी होंगी जो उनके पैन और आधार से लिंक नहीं है। सबसे अच्छी बात यह है कि अगर सारी जानकारी सही है तो रिफंड तुरंत मिल जाएगा। पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने प्रदेश में विकराल रूप ले चुकी बेरोजगारी पर गहरी चिंता ज़ाहिर की है। उनका कहना है कि हरियाणा बेरोजगारी के मामले में लगातार टॉप पर है। बेरोजगारी को लेकर सर्वे करने वाली संस्था सीएमआईई यानी centre for monitoring Indian economy के आंकड़े बताते हैं कि प्रदेश का हर तीसरा व्यक्ति बेरोजगारी का दंश झेल रहा है। प्रदेश की कानून व्यवस्था, शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं पर भी इसका विपरीत असर पड़ रहा है। बावजूद इसके नौकरियाँ देने की बजाय सरकार लगातार छटनी करने में लगी हुई है। नई भर्तियाँ करने की बजाय पुरानी भर्तियों को रद्द किया जा रहा है। भर्ती परीक्षाओं के इंतज़ार में युवा ओवरेज हो रहे हैं। रोज़गार के नाम पर सरकार ठेकेदारी प्रथा को आगे बढ़ा रही है।
हरियाणा कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष शैलजा ने कहा है कि सरकार किसानों को प्रताड़ित करने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रही है। सरकार की एक ही नीति है कि किसी तरह से प्रदेश के किसानों को बर्बाद किया जाए। सरकार द्वारा ट्यूबवेल कनेक्शन देने के लिए बनाए गए नियम किसानों के हितों पर कुठाराघात हैं। इसके साथ ही केंद्र सरकार द्वारा खरीफ की फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य में की गई बढ़ोतरी किसानों के साथ एक भद्दा मजाक है। महंगाई को देखते हुए यह वृद्धि बिल्कुल ही नाकाफी है। शैलजा ने कहा है कि नए नियमों के अनुसार जिन क्षेत्रों में पानी सौ फुट से अधिक गहराई में है, वहाँ ट्यूबवेल कनेक्शन नहीं मिलेगा। ऐसे तुगलकी फैसले लेकर सरकार सिर्फ किसानों को प्रताड़ित करना चाहती है। कुमारी शैलजा ने कहा कि सरकार का कहना है कि 100 फुट से अधिक गहराई वाले क्षेत्रों में ड्रिप सिस्टम लागू किया जाएगा। यह फैसला समझ से परे है। हरियाणा में आईटीआई करने वाले युवा अब अपने हुनर के हिसाब से विदेशों में भी नौकरियां हासिल कर सकेंगे। आईटीआई पास युवाओं के कौशल विकास के मकसद से विदेशी एजेंसियों की मदद ली जाएगी। कौशल विकास एवं औद्योगिक प्रशिक्षण मंत्री मूलचंद शर्मा ने यह विभाग की समीक्षा बैठक के दौरान कहा कि ऐसी एजेंसियों द्वारा संबंधित देश के मानदंडों के हिसाब से आईटीआई पास आउट युवाओं को अल्पावधि प्रशिक्षण दिया जाएगा और उनका टेस्ट लेकर उन्हें प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। इससे टेस्ट पास करने वाले युवा उस देश में जाकर रोजगार हासिल कर सकेंगे और वहां की स्थायी नागरिकता भी हासिल कर सकेंगे। हरियाणा के खेल एवं युवा कार्यक्रम विभाग द्वारा राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं में पदक विजेता खिलाड़ियों से नगद पुरस्कार के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। पात्र खिलाड़ी 25 जुलाई 2021 तक संबंधित जिला खेल एवं युवा कार्यक्रम अधिकारी के कार्यालय में नगद पुरस्कार के लिए आवेदन कर सकते हैं। हरियाणा के राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव संजीव कौशल ने फरीदाबाद जिला के प्रगतिशील किसानों को कहा कि वे अपनी जमीन की फर्द को ऑनलाइन जमाबंदी dot N I C dot in पर जाकर भी प्राप्त कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि सफल प्रगतिशील किसानों की सफलता की कहानी पर डॉक्यूमेंट्री तैयार की जाएगी और एक बुकलेट प्रकाशित करवाई जाएगी। किसानों ने मांग रखी है कि कुछ गाँव में वीटा के खरीद केंद्र स्थापित करवाए जाएं। इस पर अतिरिक्त मुख्य सचिव ने बहादुरपुर, कुराली, श्यामपुर, चांदपुर सहित कई अन्य गाँव की सूची तैयार करने के निर्देश जारी किए हैं। उन्होंने बताया कि बल्लभगढ़ स्थित वीटा मिल्क प्लांट की भी तीन गुना क्षमता बढ़ाई जा रही है। मौसम की जानकारी के मुताबिक मानसून ने मुंबई में दस्तक दे दी है। पहली दस्तक के बाद से कई इलाकों में झमाझम बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने बताया कि दक्षिण पश्चिम मानसून ने महाराष्ट्र समेत मुंबई के कई जिलों को कवर कर लिया है। बीते मंगलवार से बारिश का सिलसिला जारी है। मौसम विभाग ने जानकारी देते हुए बताया कि मुंबई शहर में बारिश जारी है। अभी ये प्री मानसून की बारिश थी, लेकिन अब 9 जून से लेकर 12 जून के बीच मुंबई, पुणे और कोंकण जैसे इलाकों में भारी बारिश होगी। केरल और महाराष्ट्र से होता हुआ मानसून जल्दी उत्तर भारत के कई राज्यों में दस्तक देगा। मध्य प्रदेश और बिहार में मानसून पहुंचने वाला है। मौसम विभाग के मुताबिक दक्षिण पश्चिमी मौसम मध्य भारत की ओर बढ़ रहा है। मध्य प्रदेश और बिहार के कई इलाकों में भी प्री मानसून बारिश हो रही है। देश की राजधानी दिल्ली में अगले पांच दिनों तक मौसम शुष्क बना रहेगा। तेज धूप से जल्द ही लोगों को 20 जून तक राहत मिलने की उम्मीद है। हिमाचल और उत्तराखंड के ऊंचाई वाले इलाकों में बारिश और बर्फबारी हो रही है। उत्तर भारत के जम्मू और कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में भी प्री मानसून अगले सप्ताह से दिखाई देगा।
हरियाणा बोर्ड की दसवीं की परीक्षाओं के परिणाम 11 जून को घोषित होंगे। यह जानकारी हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने दी। शिक्षा मंत्री ने कहा कि हरियाणा बोर्ड की परीक्षाओं का रिजल्ट पहले 15 जून को घोषित किया जाना था, लेकिन अब यह परिणाम 11 जून को घोषित किया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने कहा कि जो रिजल्ट है वह पूरी तरह से तैयार है। वहीं बारहवीं की परीक्षा के परिणाम के लिए तैयारियां चल रही हैं। हमारा प्रयास है कि हम जल्द ही उसका परिणाम भी जारी कर देंगे। डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम सिंह की पैरोल पर दिवंगत पत्रकार रामचंद्र छत्रपति के बेटे अंशुल छत्रपति लगातार सवाल उठाते रहे हैं। इसी को लेकर अब उन्होंने पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को एक पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने इस पर रोक लगाने के साथ मामले में दखल देने और मॉनिटरिंग करने की मांग की है। उन्होंने गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल द्वारा हनीप्रीत का अटेंडेंट कार्ड बनाकर उसे राम रहीम से मिलने देने पर भी सवाल खड़े किए हैं। अंशुल छत्रपति ने कहा कि जिस तरह से राम रहीम को बार बार पैरोल पर बाहर लाया जा रहा है, जैसे कभी माता की बीमारी के बहाने तो कभी मेडिकल लीव के आधार पर उसे 12-12 घंटे तक बाहर लाया जा रहा है। ये कहीं न कहीं एक ग्राउंड तैयार किया जा रहा है उसे लंबी छुट्टी देने का और सिरसा लाने का। सरकार द्वारा उसके लिए रास्ता साफ किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जो पुलिस प्रशासन 25 अगस्त 2017 के बाद से लगातार जांच में हनीप्रीत को मुख्य साजिशकर्ता बता रहा था, उसके बाद पुलिस का केस इतना कमजोर क्यों हुआ कि उस पर से आरोप ही हटा दिए और जमानत दे दी। अब फिर से हनीप्रीत को अटेंडेंट कार्ड बनाकर साजिश रचने के लिए उसे बाबा से मिलने दिया जा रहा है। इस पर रोक लगनी चाहिए। इसके साथ ही अंशुल ने पूरे इलाज की सीसीटीवी फुटेज भी कोर्ट में मुहैया करवाने की मांग की है।